सर, जो इतना बड़ा जनसैलाब इसमें उमड़ा है इस महारैली में, तो इससे आपको क्या लगता है कि इस रैली के बाद जो भारत की रोजगार और बेरोजगारी की स्थिति है, उद्योगों की स्थिति है, वो कितनी?
ऐसा है कि भारत में धीरे धीरे भारत बड़े उद्योगों के साथ साथ घरेलू और लघु उद्योग की ओर तेज गति से बढ़ रहा है। कुछ दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें हैं जो भारत को आंखें दिखाती रहती हैं, गुलाम जैसा समझकर व्यवहार करती हैं। चीन भी उनमें से एक था, उसने सुरक्षा परिषद में रोका हमें। हिमालय में आक्रांता बना, कैलाश मानसरोवर कब्जा करके बैठ गया, तिब्बत हड़प लिया। उसने पाकिस्तान के आतंक को समर्थन किया और आतंकवाद को बढ़ावा दिया। और दलाई लामा जी के बारे में वो लड़ता रहता है, सीमाओं को विकसित नहीं होने देता, सुरक्षित नहीं। इसलिए भारत सरकार ने व्यापार के क्षेत्र में, कूटनीति के क्षेत्र में, सामरिक क्षेत्र के अंदर संवाद के द्वारा डोकलम से उसको हटाया है, ब्रिक्स में आतंकवाद के विरुद्ध उसको हराया है। जनता ने ये विचार किया हम क्या करें, इसलिए सवा तीन करोड़ भारतीय चीनी माल के कारण जो आज बेरोजगार हैं, बिना वस्त्र के हैं, बिना रोटी के हैं, बिना छत के हैं, उन सब का माल बिके ताकि घरेलू और लघु उद्योग तेज गति से पनपे। जब वो माल बिकेगा तो अपने आप पनपना शुरू होंगे। इसलिए जनता ने जनता के स्तर पर चीनी माल का बहिष्कार, स्वदेशी का स्वीकार करके आंदोलन चलाया। आज धर्म, जाति, दल, भाषा, प्रांत सबसे ऊपर उठकर एक महासम्मेलन यहाँ हुआ है, जो शायद रामलीला मैदान ने भी पहली बार देखा होगा। ऐसा सम्मेलन ऐसा सम्मेलन पिछले कई वर्षों में रामलीला मैदान ने कभी देखा नहीं।